हौसलों के तरकस में कोशिशों का तीर ज़िंदा रखना और हार जाना चाहे सब कुछ ज़िंदगी में, लेकिन एक बार फिर से जीतने की उम्मीद को ज़िंदा रखना। साथियों, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी ठीक ठाक होंगे, पढ़ाई लिखाई बढ़िया, मस्त, ज़बरदस्त चल रही है। एक बार कमेंट करके बता देंगे कि सब अच्छा है, आगे बढ़ें। एक वीडियो, एक टॉपिक वाली सीरीज़ में आपका स्वागत है। वीडियो नंबर 65 है, द्विघात समीकरण, Quadratic Equation. इस तरीके के द्विघात समीकरण को कैसे हल करते हैं, इस वीडियो में यही सीखेंगे। ऐसे छात्र जो सीरियसली गणित सीखना चाहते हैं, इसको ध्यान से देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, समझ सकते हैं। दस नवंबर से बैच आ रहा है मतलब आ चुका है, ठीक है। इसके पहले जो आपने पढ़ा था वो सवाल कुछ इस तरीके के थे, ए स्क्वायर धन सोलह ए और धन दो, ऐसे थे ना। इसमें क्या होता था कि जो ये नंबर है शुरू वाला, इसका कोई गुणांक यहाँ नहीं होता था। यहाँ कोई गुणांक अगर नहीं होता तो इसका अलग सिस्टम होता है, यहाँ अगर गुणांक में कोई नंबर होता है तो उसका सिस्टम अलग होता है। तो प्यारे बच्चों, इसमें जो मैं बताऊंगा इसको एक live class में भी पढ़ा चुका हूं, लेकिन ये सीरीज तो मुझे पूरा करनी है, तो इसलिए इन चीज़ों को मैं एक बार फिर से बता रहा हूं, ठीक है। तो अगर आपने देखा है तो कोई बात नहीं है, ये नया हो जाएगा, सवाल नए हैं, आपका प्रैक्टिस हो जाएगा। इस तरीके के प्रश्नों में बच्चों इसका मल्टीपल इसमें करते हैं, यानी जो पहला ए स्क्वायर या एक्स स्क्वायर जो भी है समथिंग, उसका जो गुणांक यानी कोफिशिएंट होता है उसका गुणा लास्ट वाले में करते हैं, फिर जो मिलता है यानी क्या आया सोलह, और ये बीच वाला क्या है सोलह। तो दो ऐसी गिनती खोजना है जिनका गुणा करने पर सोलह आ जाए और जोड़ दें तब वो सोलह आ जाए। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोग समझ चुके होंगे। दो ऐसी गिनती बताओ जिनको गुणा करें तब वो सोलह आ जाए, जोड़ दें तब भी सोलह आ जाए। तो आप सभी को पता है आठ और आठ ना, तो हम क्या करेंगे, इसको ऐसे लिख लेंगे। इस सोलह को बीच वाला जो है इसको मैं लिख सकता हूं एट प्लस एट, लिख सकता हूं कि नहीं? क्या ये सही होगा? नहीं सही होगा कि सही होगा? एक बार जरा देखो तो, आठ को आठ में जोड़ोगे तो सोलह तो हो जाएगा, लेकिन आठ का आठ में गुणा करोगे सोलह कहाँ होगा? नहीं होगा, फिर गड़बड़ हो रहा है। अरे बाबा ये रुको, अच्छा लास्ट में क्या है, दो है ना, तो भाई खोजो क्या ऐसा बनेगा कि नहीं बनेगा। अगर नहीं बनेगा तो सवाल गलत है, बनना चाहिए। कोई ऐसी दो गिनती जिनका गुणा कर दें तो सोलह आ जाए और अगर जोड़ दें तब भी सोलह आ जाए। तो देखो अब मेन ये है गुणा करने पर सोलह आ जाए। क्या क्या पॉसिबल है देख लेते हैं, बाकी सवाल गलत है सही है क्या है वो बाद में देखेंगे। तो दो आठ सोलह, दो चौक आठ, और ये दो दूना चार, और ये दो दूना चार। देखो यहाँ पे क्या क्या पॉसिबल हो सकता है, चार और चार, चार चार अगर जोड़ दें तो आठ हो जाएगा, लेकिन अगर चार का चार में गुणा कर दें तो सोलह हो जाएगा। ठीक है, एक और क्या बन सकता है, दो दूना चार दूना आठ, आठ और दो ले लो, आठ और दो जोड़ दें तो दस हो जाएगा, आठ दो का गुणा कर दें तो सोलह हो जाएगा। ये सवाल जो है थोड़ा सा मेरे समझ के बाहर है, ये सवाल में इस पे दस होना चाहिए था। ठीक है, यहाँ पर दस होना चाहिए था, मैंने, मुझे लगा कि सवाल बनाने में थोड़ा मिस्टेक हुआ। ठीक है, अगर सवाल गड़बड़ रहेगा तो फिर वो नॉर्मल तरीके से नहीं लगेगा, उसका नियम फिर अलग हो जाता है, वो चीज़ मैं अभी पढ़ा नहीं रहा हूँ। ठीक है, अभी ऐसा क्वेश्चन होना चाहिए जिनमें ये चीज़ें बन सके, गुणनखंड हो सके आसानी से, समझ रहे हो ना। तो रामबाण नहीं लगाएंगे अभी वो सूत्र। तो क्या करेंगे, तरीका वही रहेगा, जोड़ने पर आ जाए दस तो आठ में दो जोड़ेंगे तो दस, और आठ दो का गुणा करेंगे तो सोलह। ठीक है, बाहर से ए लगा था लगा दिया, इसमें कोई दिक्कत ना किसी को। अब ये आठ ए का स्क्वायर धन आठ का ए में गुणा करो तो आठ ए, और दो का ए में गुणा करो तो दो ए, और ये धन दो बगल वाला दो। कोई डाउट ना किसी को। इसमें अगर आप देखिए ध्यान से, इसमें दोनों में कॉमन है आठ, आठ कॉमन ले लेंगे, आठ ए कॉमन होगा, है ना, तो क्या बचेगा, ए धन एक बचेगा, है ना। इसमें क्या होगा, धन दो कॉमन ले लेंगे तो ए प्लस वन बचेगा। अब फाइनल में होगा क्या, ए प्लस वन और आठ ए प्लस टू ये बनेगा। ठीक है, ये क्या है, ये आपका गुणनखंड है, फैक्टर है। गुणनखंड मतलब आप जान रहे हो, जो नहीं जान रहे उनके लिए थोड़ा सा मैं बताना चाहूंगा कि जैसे अगर आप ये करते हो, समझना यहाँ पर, जैसे आप 16 को आठ गुणा दो लिख सकते हो ना, आप 32 को आठ गुणा चार लिख सकते हो, लिख सकते हो ना। वैसे हम आठ ए स्क्वायर धन दस ए धन दो को ए प्लस वन और आठ ए प्लस टू लिख सकते हैं। इनका दोनों का गुणा करेंगे तो फिर ऊपर वाला आ जाएगा, जैसे उनका दोनों का गुणा करने पे आ जाता है। सभी मेरी बात को समझ पा रहे हो ना? आगे बढ़े, चलिए दूसरे वाले में आ जाइए। इसमें भी वही तरीका है, इनका गुणा इसमें कर लीजिए, कितना आएगा, सात का छह में सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, और ये कितना है ट्वेंटी थ्री। मतलब यहां से समझना, मल्टीपल करने पर फोर्टी टू आए और ऐड करने पर ट्वेंटी थ्री आए। बताइए कोई दो नंबर गेस करिए। देखो गेस करने पे टाइम लंबा लग जाता है, लेकिन मैं तरीका आपको सिखाऊंगा। जोड़ गिनती हमें गुणा करने पर प्राप्त करनी है, उसका हम यहाँ ऐसे अभाज्य गुणनखंड करते हैं, दो दूना चार और फिर तीन सते इक्कीस और सात एकम सात, उसी को अभाज्य गुणनखंड करके हम तुक्का लगाते हैं। ठीक है, खोजने के लिए। मान लीजिए तो छोटी छोटी गिनती बहुत बड़ी आ गई तो वहां भी ऐसे ही करते हैं।
तो पहले इसको हम अलग कर देते हैं, इन दोनों को एक में मिला देते हैं। एक ये तरीका है हाँ? पहले इसी को ना करो, पहले इन दोनों को एक में कर लो, इसको अलग कर लो, ठीक है? तो इन दोनों का गुणा कर लो, छः आएगा, ये सात अलग है, छः और सात हमारे पास दो गिनती हैं। छः और सात का गुणा करने पर बयालीस तो हो जा रहा है, लेकिन भाई साहब छः और सात को जोड़ने पर तेईस नहीं आ रहा है तो ये तो मामला फेल हो गया। अब दूसरा क्या हो सकता है? मैंने दो और तीन को मिलाया था। अब अगर हम इनको और इनको मिला दें, दो और सात को मिला दें तो चौदह हो गया और ये तीन हो गया। फोर्टीन को थ्री में मल्टीपल करें तो फोर्टी टू हो जाएगा, लेकिन फोर्टीन में अगर थ्री को जोड़ें भाई साहब तो ट्वेंटी थ्री नहीं आएगा तो ये भी मामला फेल हो गया। फेल करके पहले बता रहा हूँ, पास वाला बाद में बताऊँगा। अब क्या करें, इन दो और तीन, ना ना ना, दो को अलग कर लो, तीन और सात को अलग कर लो। तो दो अलग बन गया, तीन सात का हो गया इक्कीस। इक्कीस का दो में गुणा करेंगे बयालीस आ जाएगा, इक्कीस को दो में जोड़ेंगे तेईस आ जाएगा। ये मुझे पहले भी पता था क्योंकि मैंने ही बनाया था। सवाल बनाने के पहले सोचना पड़ता है कि कैसे टूटेगा कि नहीं टूटेगा। लेकिन इन चीज़ों में आप भ्रमित होंगे, वो भ्रमित होने वाला रास्ता मैं पहले चलता हूँ, जिससे आप समझ पाओ, है ना? तो इसको इक्कीस धन दो लिख सकता हूँ तेईस को, टी धन छः। तो ये सेवन टी का स्क्वायर प्लस इक्कीस टी और प्लस ये टू टी और प्लस सिक्स। भैया वो में कॉमन ले लो दोनों में तो क्या कॉमन हो जाएगा? Seven T. Seven T common होगा, एक टी बचेगा अंदर में और इधर क्या बचेगा? तीन। धन, यहाँ पर अगर आप देखो तो दो कॉमन होगा तो टी प्लस थ्री यहाँ भी बचेगा। क्या बचेगा? टी प्लस थ्री। कोई डाउट ना किसी को? अब जो दो बार है टी प्लस थ्री उसको ऐसे लिख देंगे और जो सेवन टी प्लस टू है एक बार इसको ऐसे सिंगल लिख देंगे, ये आपका हो गया उत्तर। इसमें किसी को कोई असमंजस, कोई डाउट, दुख दर्द नहीं ना। देखिए चीज़ों को सिखाना पड़ता है। कुछ लोगों को लग रहा होगा ये तो एक बैच में पढ़ाए थे अभी लाइव में, भैया ये एक सीरीज चल रही है, हमें बेसिक ही पढ़ाना है तो लगभग सारे टॉपिक हम सारे बैच में पढ़ाते हैं क्योंकि हमारे पास कुछ नया तो है नहीं। जो भी है बीस तीस चैप्टर कुल मिला के उन्हीं को बेसिक हमें कराना है सारे बैच में, है ना। तो आप एक बैच फॉलो करोगे तो बेहतर रहेगा। एक बार मैं फिर से बता दूँ, जैसे मैं हंड्रेड को लिख सकता हूँ पचास इंटू दो, क्या लिख सकता हूँ? पचास इंटू टू, ठीक है। तो वैसे क्या हो सकता है, ये सौ हो जाएगा। उसी तरीके से अगर हम डेढ़ सौ को लिखें क्या, तीस गुणे पाँच, तो तीस गुणे पाँच डेढ़ सौ होता है, पचास गुणे दो सौ होता है। वैसे ही अगर हम इन दोनों का गुणा करेंगे तो ऊपर वाला आ जाएगा। बात समझ में आई ना? कोई डाउट है तो मुझे बताओ। ऐसे ही अगला और सवाल होगा, इसको भी देख लीजिए आप लोग फटाफट, देखो जल्दी से देखो और मुझे बताओ। चलो।
अगला ये भी है, आप इसको होमवर्क करेंगे, इसको मैं आपको बता दे रहा हूँ थोड़ा सा, इसमें आप लोग थोड़ा कंफ्यूजन में ना जिएँगे, देखना यहाँ पे। आ, ये क्या है ना, यहाँ पे समझना, गुणा करेंगे इन दोनों का, गुणा कर लो भैया, one upon three into six का मल्टीपल करोगे तो टू आएगा, यानी गुणा करने पर मल्टीपल करने पर टू आना चाहिए एंड जोड़ने पर आना चाहिए तीन। बात समझ में आया ना, इसको भिन्न में देख के घबराना नहीं। तो एक बटा तीन बी स्क्वायर धन दो का एक में गुणा करोगे तो दो, दो को एक में जोड़ोगे तो तीन आएगा, तो ये हो जाएगा दो धन एक और ये बी धन छः, ठीक है। अब इनमें थोड़ा सा लोगों को कंफ्यूजन होगा इसलिए बता देता हूं मैं, इनको गुणा करोगे दो बी धन ये बी धन ये छः। अब इसमें कॉमन क्या होगा, देखो कॉमन का मतलब होता है भाग करना, बात समझना। यहाँ पर वन अपान थ्री बी का स्क्वायर है, यहाँ पे टू बी है, तो इसमें हम अगर सिर्फ और सिर्फ बी कॉमन लेंगे, यहाँ पे समझना, यहाँ देखो थोड़ा थोड़ा मामला आप लोग का गड़बड़ होता नजर आएगा ना, रुक जा भैया, दो गुणा करने पर दो और जोड़ने पर तीन, ठीक है, बनेगा, बनाना पड़ेगा मुझे, बताता हूँ, कोई बात नहीं, बीच में लोग डिस्टर्ब कर रहे हैं फोन करके। तो इन दोनों में हमें कॉमन लेना है और इसमें कॉमन लेना है। आ, एक बटा तीन, इसमें ऐसा क्या कॉमन हो सकता है? अगर हम एक बटा तीन कॉमन ले लें तो ये क्या बचेगा, जरा ये बताओ मुझे। एक बटा तीन बी हमें कॉमन लेना ही लेना है। अच्छा, एक बटा तीन बी अगर इसमें से कॉमन ले लें तो इसमें तो बी बचेगा, लेकिन दो में अगर एक बटा तीन कॉमन लेंगे तो क्या बचेगा, छह बचेगा। कहोगे अच्छा कैसे, देखो बताता हूं। अगर दो बी है, इसमें से हम एक बटा तीन कॉमन लें, यहां बहुत अच्छी समझने वाली चीज है। एक बटा तीन कॉमन का मतलब है भाई साहब कि हम इसको एक बटा तीन से भाग करेंगे, ठीक है। तो दो को एक बटा तीन से भाग करो आप, दो को एक बटा तीन से भाग कर लोगे, देखो बताता हूं, इधर देखो, अगर दो को एक बटा तीन से भाग करना है तो ये दो है, इसको एक बटा तीन से भाग करना है, आ, एक बटा तीन से, समझना समझना। अब क्या करेंगे ना, हमने क्या भाग किया इसको, अब इसको भाग करने का आसान तरीका है, दो को ऐसे रहने दीजिए और भाग की जगह गुणा लगा दीजिए और तीन बटा एक कर दीजिए एक बटा तीन को, ठीक है, गुणा कर लीजिए छह आएगा। यानी अगर हम दो को एक बटा तीन से भाग करेंगे साथी मेरे तो छह आता है, ठीक है, क्या आएगा छह, यानी हम इसमें कॉमन ले सकते हैं। कॉमन का मतलब ही होता है भाग करना, ठीक है। तो इसमें हम एक बटा तीन बी कॉमन लेंगे तो यहां पर सिर्फ बी बचेगा, क्यों, one upon three B common लेंगे तो सिर्फ बी बचेगा यहां पर, यही ना, कुछ और नहीं ना। फिर क्या होगा, फिर बताता हूं, रुको बस आधा सेकंड रुक जाओ भैया, इधर साइड में।
लगा दिया इनको, चलो। और यहाँ पर क्या बचेगा? यहाँ पर बचेगा भाई साहब छः क्या बचेगा? छः क्योंकि बी तो मैंने कॉमन में निकाल लिया, अलग हो गया। हाँ? और इधर साइड में क्या होगा? वन कॉमन ले लेंगे और बी धन छः यहाँ बचेगा। ठीक है? अब ये बी धन छः एक और एक बटा तीन बी धन एक, ये एक हो गया। ये हो गया आंसर आपका। ये बी है, ठीक है? वन अपान थ्री बी। इधर साइड में चल रहा है एक लाइव और उसमें मुझे कुछ मैनेज करना है, इसलिए मैं भाग रहा हूँ बार बार। सो सॉरी आपको डिस्टर्ब होने के लिए। चलो तो ये बहुत ही काम का सवाल था। कमेंट करना समझ में आया कि नहीं? कॉमन वाला कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है? कॉमन का मतलब ही भाग करना होता है साथी मेरे, ठीक है? तो अभी इसमें एक वीडियो और भी आएगा, जब लास्ट में माइनस होता है तो, ठीक है? और हाँ, अगर आप पढ़ाई को लेकर सीरियस है ना, तो ये देखिए आपके काम की चीज़ है। PVR study ऐप में अभी न्यू बैच आया दस नवंबर से, अभी उसमें ज़्यादा क्लास नहीं हुआ है, बाकी की क्लासें हम आपको रिकॉर्डिंग दे देंगे, कवर कर लेंगे आप दो तीन जो आगे पीछे हुआ है, ठीक है? इसको एक बार डाउनलोड करके ट्राई जरूर करें। अगर सीरियसली सीखना है, बाकी यूट्यूब में ऐसे देखते रहेंगे तो हम बहुत कुछ आपको सिखाते रहेंगे, लेकिन यूट्यूब में टाइम ज़्यादा लगता है क्योंकि यहाँ पर संख्या ज़्यादा है, सात लाख से अधिक संख्या है, और ये मात्र फोर नाइन जीरो में पूरे एक साल बारह महीने के लिए तीस चालीस रुपये महीना के हिसाब से आप पढ़ सकते हो प्यार से घर बैठे। रिकॉर्डिंग प्लस वीडियो टेस्ट होगा, फुल कोर्स का पैकेज इकट्ठा मिल जाएगा, पीडीएफ का पैनल मिलेगा, एनसीईआरटी पैटर्न होगा, बिल्कुल जीरो से स्टार्ट होगा और सिखाने की पूरी गारंटी। मिलते हैं फिर, धन्यवाद। सीरीज को एक तरफ से पूरा देखना जो भी सीरीज देख रहे हो।